हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो आज शेयर करने वाले हैं बहुत ही यूज़फुल kitchen tips जो आपके लाइफ में काफ़ी काम आसान कर देगा, साथ में समय की बचत होगी। तो चलिए ना ज़्यादा बातें करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का वीडियो ज़रा सा भी यूज़फुल लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फर्स्ट टिप्स है दोस्तों, यहाँ पे ढक्कन को लेकर कोल्ड ड्रिंक के बोतल के ढक्कन का आज बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइज़र बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे एक हम ढक्कन ले लिए हैं और इसे चाकू से हमें दो कट लगाना है। तो इस तरीके से देखिए हम कट लगा दिए हैं दोनों तरफ से, और दोनों तरफ से कट लगाने के बाद ये मेरा ऑर्गेनाइज़र बनकर हो गया रेडी। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि थोड़ा सा ले लेना है डबल टेप, और डबल टेप से हम यहाँ पे इसमें चिपकाएंगे बोर्ड में, स्विच बोर्ड में। दोस्तों देखे होंगे कि हम लोग चार्जर जो हम लोग बोर्ड में खोस के रख देते हैं और जब चार्ज करते हैं मोबाइल, और ऐसे ही वायर हमारा लटका रहता है। तो अगर छोटे बच्चे घर में होते हैं तो वायर को खींच के वायर को तोड़ देते हैं। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइज़र बना लीजिए और इसमें देखिए वायर को फंसा के रखिएगा तो काफ़ी अच्छा से वायर जो हमारा चार्जर का वायर है वो सुरक्षित रहेगा, बच्चे खींच नहीं पाएंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा से सेट हो गया दोनों चार्जर का वायर। आइडिया कैसा लगा दोस्तों? अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देख लेते हैं नेक्स्ट tips. नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों चने या छोले या चने को उबालने को लेकर। देखिए जब भी हम लोग छोले चने उबालते हैं तो हमें लगता है कि एकदम स्मूथली बहुत ही अच्छा उबले। तो इसके लिए आज हम खास tips बताने वाले हैं कि इसमें एक हम सामग्री ऐड करेंगे जिससे ना चने वाला छोला, छोला वाला चना है जो बहुत ही अच्छा उबलता है। तो यहाँ पे एक चुटकी बेकिंग सोडा डाल दीजिएगा। बेकिंग सोडा डालने के बाद पानी अंदाज से डालिएगा थोड़ा सा। और ये देखिए मेरा चना जो है ना उबल के छोला चना एकदम तैयार है। देखिए कितना अच्छा एकदम भरभरा सा, थोड़ा सा छूने में ही पूरा चना भरक जा रहा है। तो इस तरीके से आप लोग भी चने छोले उबालिए। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट tips. नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे ये जो हम कूट का ढक्कन लिए हुए हैं, ये इस ढक्कन से देखिए जब भी हम लोग गैस टंकी रखते हैं ना, जहाँ देखे होंगे ना कि बहुत सारा जंक का निशान पड़ जाता है। तो टंकी को या तो कूट के नी कूट के पे रखिए, नहीं तो लकड़ी पे रखिए, तो काफ़ी अच्छा रहेगा, जंक का निशान फर्श पे नहीं लगेगा। तो इस तरीके का जो कूट होता है हम लोग नहीं फेंकते हैं। इस तरीके से टैंक गैस टंकी को इस पर रखिएगा तो जंग का निशान नहीं पड़ेगा और हमें जंक साफ़ करने में मेहनत भी नहीं पड़ेगा। देखिए कितना अच्छा से जो गैस टंकी है ना आ गया है कूट पे। तो देखिए दोस्तों छोटे-छोटे से ऐसे काम जुगाड़ करके हम लोग अपने टाइम को बचा सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों मसाले को लेकर। जब भी हमारे घर में दुकान से मसाले आते हैं मार्केट से, तो इस मसाले को हम लोग ऐसे ही डब्बे में ना रखें, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी कंकड़ वगैरह होता है, क्या क्या जाने सब्जी वगैरह में बना रहे हैं। तो देखे होंगे कि छोटे-छोटे से कण कंकड़ वगैरह लास्ट में कढ़ाई में छन जाता है। तो इस तरीके से हमें क्या करना है कि छन्नी से जब भी मसाले को लाइए तो छन्नी से इस तरीके से छान के और रखिए डब्बे में भर के। देखिए छोटे छोटे से कन धूल मिट्टी ज़रूर रहता है, ऐसा नहीं है। तो हर एक चीज़ को फॉलो करिएगा दोस्तों तो आपका काम भी आसान होगा, मुश्किल से मुश्किल काम आसान होगा, साथ में समय की बचत होगी। और ये जो काली मिर्च है इसको थाली में निकाल के एक एक करके चून के रखिए ताकि इसमें भी ना कंकड़ वगैरह हो, तो हमारा बहुत ही अच्छा होगा। खाने पीने के सामान में कोई भी हम रिस्क नहीं ले सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग भी ये सब tips को फॉलो करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं next tips, next idea. Next idea है क्या दोस्तों, वो चलिए देखते हैं। और यहाँ पे देखिए जो हम लोग पास्ता जो बनाते हैं घर में, तो उस पास्ते को किस तरीके से उबालते हैं। देखे होंगे कि अगर हम लोग डायरेक्टली ऐसे ही पानी में डाल के पास्ते को उबालने लगते हैं तो हमारा पास्ता एक में चिपक जाता है और पास्ता अच्छा से नहीं उबलता है। तो यहाँ पे दोस्तों आज इजली बताने वाले हैं कि जब भी पास्ता को उबालिए तो पानी डालिए। पानी डालने के बाद एक सामग्री ज़रूर डालिए, यहाँ पे है कुकिंग ऑयल। पास्ता को उबालने से, उबालते समय ना कुकिंग ऑयल पानी में ज़रूर डालिए। तो इससे क्या होगा कि जब भी आप लोग पास्ता को उबालिएगा तो आपका पास्ता जो है ना एकदम से खिला खिला उबलेगा, एक में नहीं चिपकेगा। ये एक आजमाया हुआ tips है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो आप लोगों को हम लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं कि ये देखिए मेरा पास्ता एकदम खिला खिला उबल रहा है। यहाँ पे सिर्फ थोड़ा सा एक चम्मच के अंदाज कुकिंग ऑयल डाल दीजिएगा, उतना ही में आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया देखते हैं दोस्तों क्या है। नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक के दो ढक्कन हम ले लिए हैं। इससे हम बनाने वाले हैं एक ऑर्गेनाइजर जो हमारे बहुत ही काम आने वाला है ये ऑर्गेनाइजर। तो यहाँ पे कोई भी ले लीजिए, जैसा कि फेविक्विक हो तो इसे चिपका लीजिए, और नहीं तो फेविक्विक नहीं हो तो डबल टेप से भी चिपका के अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो इसमें दोस्तों देखिए हमारा फेविक्विक ख़त्म हो गया था, अपने आप सूख गया था। हम सोचे कि है इसे इसे चिपकाएंगे, तो चलिए कोई बात नहीं, हम डबल टेप से यहाँ पे काम करेंगे। डबल टेप को चिपका के हम अपना ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे देखिए डबल टेप से हम ऑर्गेनाइज़र को बना लिए हैं। उसके बाद एक और डबल टेप इस तरीके से चिपका लेना है। चिपकाने के बाद चलिए ये मेरा बनकर हो गया तैयार। इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने दरवाजे के देखिए पीछे साइड में। देखे होंगे कि छिटकिनी का जो हिस्सा होता है उसे हम लोग दरवाजे को खोलते हैं ना, तो जाके दीवार में खट से बजता है, लगता है। तो कुछ भी हो, जैसा कि दीवार भी टूट फूट जाता है। तो इस तरीके से ये ऑर्गेनाइज़र बना के रखिएगा, लगाइएगा, तो जब भी लगेगा तो खोलिएगा दरवाजे तो ढक्कन में लगेगा, तो हमारा नुकसान नहीं होगा। आइडिया कैसा लगा दोस्तों, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट tips.
नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, जब भी हमारे छोटे, हमारे घर में कंटेनर होते हैं, डब्बे होते हैं तो देखे होंगे कि ढक्कन उसका लूज हो जाता है। तो लूज हो जाता है तो इसे हम आसानी से, देखिए जो हमारे घर में प्लास्टिक वाला जो टेप होता है उससे हम टाइटली कर सकते हैं ढक्कन अच्छा से, क्योंकि लूज जब हो जाता है कि कोई भी सामान रखिएगा तो गलती से अगर हम ढक्कन ऊपर से डब्बा उठाएं तो छूट गया हाथ से ना, तो गिरने का डर होता है। नहीं तो लूज ढक्कन में क्या होता है कि हवा भी जाने का डर होता है, कोई सामान रखते हैं तो ख़राब होने का। तो यहाँ पे देखिए प्लास्टिक वाला जो टेप है उससे हम चिपका लिए हैं पूरे में, और ये मेरा टाइटली बहुत ही अच्छा से बंद हो गया, ये कंटेनर बहुत ही अच्छा टाइटली ढक्कन बंद हो रहा है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट tips. नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, एक पाउच यहाँ पे शैम्पू ले लिए हैं, एक हम छोटी सी बाउल ले लिए हैं। छोटी सी बाउल में हम ले लिए हैं एक शैम्पू, और उसके बाद हमें लेना है हाफ ढक्कन वाइट विनेगर। हाफ ढक्कन वाइट विनेगर लेने के बाद दोनों चीज़ों को अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों इसे हम यूज़ करने वाले हैं अपने किचन सिंक में। देखे होंगे कि किचन सिंक हमारे खारे पानी का दाग धब्बा निशान पड़ जाता है और इसका लाइट भी पुराना होने लगता है तो जाने लगता है, क्योंकि स्टील का किचन सिंक हमारा, इसे देख रेख ना करिएगा तो इसका लाइट भी ख़त्म हो जाता है। तो इस तरीके से जो शैम्पू और विनेगर को मिला के अपने किचन सिंक, स्टील किचन सिंक को साफ़ करिएगा तो आपका किचन सिंक हमेशा चमचमाते रहेगा। और ये जो विनेगर हम इसमें डाले हैं ना, तो पाइपलाइन के थ्रू आता है, कॉकरोच वगैरह कीड़े मकोड़े ये सब भी नहीं आएगा। और इस तरीके से देखिए कितना अच्छा से मेरा किचन सिंक एकदम चमचमाने लगा। तो किचन सिंक दोस्तों महिलाएं के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है, इसकी देख रेख हमें करना ज़रूरी होता है। और कितना भी पुराना किचन सिंक हो, एक बार शैम्पू और विनेगर से साफ़ करिएगा तो आपका किचन सिंक चमचमा उठेगा। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू tips वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।